तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं alexander daddario की top ten best performing movies, जिसे आप बिल्कुल भी मिस नहीं कर सकते अगर आप हो fan, hardcore fan Alexander Daddario के। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिए। हम आपके लिए लेकर आए हैं चुन चुन के दस ऐसी मूवीज़ जो 2000 से लेकर 2020 तक चली है alexander daddario की परफॉर्मेंस के अच्छे और best performance and best acting, उनकी क्यूटनेस से लेकर उनके हाईली परफॉर्मेंस के साथ हम लेकर आए हैं टॉप टेन काउंटडाउन। जानना है best movies, best web series है एंड एडल्ट कंटेंट, तो हमारी प्लेलिस्ट में जाना तो बिल्कुल भी ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।
नंबर टेन पे हमारे पास है सैन एंड्रेसिस। तो अगर आप हो फ़ैन ड्वेन जॉनसन यानी कि द रॉक के, और अगर आपको डिजास्टर मूवीज़ है बहुत पसंद है, यानी कि आपने देख रखी है ट्वेंटी ट्वेल्व और आपकी सारी की सारी डिजास्टर मूवीज़, और आप alexandra daddario के फ़ैन हो, तो ये मूवी सिर्फ और सिर्फ आप ही के लिए है, क्योंकि इसमें आपकी फेवरेट alexandra daddario और साथ में है डिजास्टर का तड़का, जो कि आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। इस डिजास्टर मूवी में अलेक्जेंडर की जो रोल है वो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। सैन एंड्रेसिस में अचानक से लैंडस्लाइड हो गई और इस लैंडस्लाइड के चलते पूरा का पूरा शहर दो टुकड़ों में बढ़ चुका है, और उस टुकड़ों के बाद अब आगे क्या होगा ये आपको इसी मूवी में देखना है। ये हमारे आज के टेन काउंटडाउन पे है। तो अगेन अगर स्कूल और कॉलेज टाइम पे आपने रोमांटिक मूवियाँ बहुत ज़्यादा देखी है और वो रोमांटिक में आपकी आती है सारे के सारे नॉवलिस्ट निकोलस स्पार्क की मूवीज़, यानी कि अगर आप सेफ हेवन और वॉक टू रिमेंबर के फ़ैन हैं तो ये मूवी तो आपके लिए ही बनी है। और ये मूवी में आपको आपकी फेवरेट अगेन alexandra daddario मिलेगी। जो कमी वाली बात मुझे लगी, उनकी परफॉर्मेंस बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, फिर भी उन्हें मूवियों पे लीड एक्टिंग का रोल बहुत ही बाद में, यानी कि बहुत लेट, यानी कि यूँ मान लीजिए ट्वेंटी फिफ्टीन के बाद ही मिला। उससे पहले की सारी मूवीज़ों में वो एज अ को एक्टर या फिर जस्ट सपोर्टिंग रोल में ही थी, जो कि हमें उसमें भी पसंद आए। और नेक्स्ट मूवी हमारे पास है नाइट हंटर। मूवी है एक साइको किलर की, या फिर यूँ बोल दीजिए एक साइको ड्रामा है ये मूवी। और इसमें फेवरेट हमारे एक्टर है हेनरी कैविल, यानी कि हमारे सुपरमैन। एक्टिंग लाजवाब है Alexander Daddario and again Superman Henry Cavill की। विचर के बाद तो मैं उनका फ़ैन ही बन गया, लेकिन मूवी ने कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं दी। और ऑब्वियसली अगर आप बहुत ही ज़्यादा साइको थ्रिलर मूवी या फिर आपको थ्रिलर पसंद है, द साइलेंस ऑफ लैम्ब या फिर सेवन टाइप मूवियाँ, तो आपको ये कुछ खास पसंद नहीं आएगी। लेकिन अगर आप फ़ैन हो और बहुत ही हार्डकोर फ़ैन हो हेनरी कैविल या फिर alexandra daddario की, तो ये मूवी सिर्फ और सिर्फ आपके लिए ही है। One of the acting wise ये बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है, लेकिन थ्रिलर वाइज ये आपको उतनी खास पसंद नहीं आने वाली। अगर आप हार्डकोर हॉलीवुड के फ़ैन हो तो आप ये मूवी स्किप मार सकते हो क्योंकि ये इतनी खास नहीं है। और नंबर सेवन पे हमारे पास है again Dwayne Johnson, Zac Efron, Priyanka Chopra और साथ में Alexander Daddario. Again movie time बहुत ही कम मिला हुआ है क्योंकि कास्टिंग इतनी बड़ी है और बे वॉच एक पुरानी सीरीज़ थी जिसकी पॉपुलैरिटी के चलते मूवी तो चल पड़ी, लेकिन मूवी कोई इतनी खास नहीं है। अगर आपको ऐसी हल्की फुल्की कोई मूवी देखनी है तो आप इसे एक पाँच टाइम के लिए देख सकते हैं, लेकिन क्वालिटी कंटेंट की अगर बात करें तो कुछ भी नहीं है और हम क्वालिटी को ज़्यादा प्रेफरेंस देते हैं एज़ कंपेरिजन टू क्वान्टिटी के या किसी भी चीज़ के। तो क्वालिटी वाइज Alexander Daddario की मूवियों को आप कुछ इतना खास पसंद नहीं कर सकते। और नंबर सिक्स पे हमारे पास है बेक्ड इन ब्रुकलिन। एक लड़का जो अपनी लाइफ से बोर हो चुका है और एक पार्टी में उसे मिलती है एक लड़की जिसके साथ वो लिटिल बिट इंटीमेट हो जाता है और फिर धीरे धीरे स्टोरी किस तरीके से किस जैसे मोड़ लेती है वो देखने लायक है। स्क्रीन का स्क्रीन प्ले बहुत ही सही है और जो मूवी है उसका जो टाइटल है यानी कि अगर आप थीम की बात करें तो मूवी बहुत ही आउटस्टैंडिंग है अपनी परफॉर्मेंस को लेके, परफॉर्मेंस पे टिकी हुई है पूरी की पूरी मूवी और बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी आपको ये मूवी क्योंकि मूवी अपने ही आप में एक अलग ही स्क्रिप्ट को लेकर आई है। स्लो पॉइजन है ये एक। और नंबर फाइव पे है बर्निंग द एक्स, यानी कि एक लड़का है जिसकी एक गर्लफ्रेंड है, जैसे ही वो शिफ्ट होते हैं एक साथ एक ही घर में तो उसके बाद लड़की उसका जीना हराम कर देती है, लेकिन अचानक से ही जो उसकी गर्लफ्रेंड है उसका एक्सीडेंट हो जाता है और वो मर जाती है। और फिर स्टोरी में आता है ट्विस्ट, जब मरी हुई लड़की दोबारा से वापस आ जाती है, यानी कि गर्लफ्रेंड भूत बन के वापस आ जाती है और स्टोरी आपको हंसा हंसा के मार देगी क्योंकि स्टोरी बहुत ही ज़्यादा ट्विस्ट एंड टर्न से मिली हुई है और इसकी परफॉर्मेंस आउटस्टैंडिंग है अगर आपको कॉमेडी मूवियाँ पसंद है।
अगर आप फ़ैन हो हॉरर के जेनर के और आपको पसंद है मिस्ट्री, क्रीपीनेस और धीरे धीरे स्लो स्लो पॉइजन, यानी कि आपको हॉरर पसंद है लेकिन आप अचानक से जंप स्केयर से तंग आ चुके हैं, तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फेवरेट रहने वाली है Alexandra daddario की मूवी जो कि नेटफ्लिक्स में अवेलेबल है। और ये मूवी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी अगर आप फ़ैन हैं अमेरिकन हॉरर स्टोरी के, या फिर अगर आप फ़ैन हैं हमारे पास the hunt the hill of haunting house के, और या फिर ब्ले मैनर के। अगर आपने ये दोनों सीरीज़ें ऑलरेडी ख़त्म कर चुकी है तो ये मूवी सिर्फ और सिर्फ आपके लिए ये क्रीपीनेस और जो सस्पेंस इन्होंने बिल्डअप करा है वन ऑफ द बेस्ट है। इसमें आपको देखने को मिलेगी Alexander Daddario, ऑब्वियस सी बात है, और साथ ही साथ आपको मिलेगा कैप्टन अमेरिका का फ्रेंड, यानी कि हमारे पास मार्वल का super hero Stan Sebastian. We have always lived in the castle में। नंबर थर्ड पे हमारे पास है fantasy world Percy Jackson and the lightning thief. Percy की स्टोरी और one of the best selling novel पे बनी हुई, और नॉवल ही नहीं पूरी की पूरी फ्रेंचाइज है। अगर आप हैरी पॉटर के फ़ैन हैं तो आपको ये मूवी बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। इसके फैंटेसी वर्ल्ड आपको हिला के रख देगा। इस मूवी का टोटल दो पार्ट्स हैं और पहला पार्ट है हमारे आज के काउंटडाउन के नंबर थर्ड पोजीशन में, जिसमें कि एक्टिंग से लेके आपको सेंटोर से लेके मिलेंगे सारे मॉन्स्टर डेमी गॉड्स, और हमारा पर्सी खुद एक डेमी गॉड है। फैंटेसी वर्ल्ड से होते हुए ये आपको एक अलग ही दुनिया पे लेके जाएगी, भगवानों की दुनिया पे। अगर आप क्लैश ऑफ द टाइटन्स के फ़ैन हैं तो भी आपको ये मूवी बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। और ऑब्वियसली बात है मेन लीड में आपको देखने को मिलेगी इसमें Alexander Daddario, और काफ़ी ज़्यादा रोल है उनका इस मूवी पे।
एज अ टीनेजर की तरह। ये मूवी मैंने फर्स्ट टाइम पे 2010 के टाइम पे देखी थी और मुझे ये बहुत ज़्यादा पसंद आई थी क्योंकि मुझे फैंटेसी जेनर ऑलरेडी बहुत ज़्यादा पसंद है हैरी पॉटर के बाद। को कंटिन्यू रखा गया है Percy Jackson sea of monster में। डेमी गॉड का फर्स्ट पार्ट जब आपने पूरा कंप्लीट कर दोगे तो आपको ये सेकंड पार्ट देखना तो बनता ही है कि किस तरीके से पर्सी की दुनिया में दोबारा से तहलका मच जाता है जब उसे पता चलता है वो एक डेमी गॉड है। और सेंटोर से लेके और हर एक फ्रेंचाइजी ये अपने आप में बहुत ज़्यादा बिल्डअप करती है। एक्शन बहुत ही लाजवाब है, एक्टिंग के मामले में भी ये मूवी बहुत ही अच्छी लगती है। और अगर आप फैंटेसी के फ़ैन हो तो मैं ऑलरेडी बता ही चुका हूँ ये मूवी आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है, क्योंकि अगर आप नार्निया जैसी मूवी आपको पसंद है और हैरी पॉटर तो पर्सी जैक्सन तो अपने आप में एक पूरी फ्रेंचाइजी है। और अगर आप नॉवल के फ़ैन हो तो आपको अनदर ये मूवी बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। और अगर आपने इसकी नॉवल पढ़ी है तब तो आउट ऑफ द स्टैंडिंग ही है। तो आज के काउंटडाउन में नंबर वन में है when we first met. Alexander Daddario की पूरी की पूरी मूवी इन्हीं के बेस में, और एक्टर जो रहता है वो उनके प्यार में पड़ जाता है और अचानक से जब तीन साल बीत जाते हैं तो मेन लीड यानी कि अलेक्जेंडर की शादी हो चुकी होती है और जो एक्टर है इसमें वो ये चीज़ सह नहीं पाता और अगेन विस पे विस विस पे विस रिपीट हो जाती है और स्टोरी इसी तरीके से आपको आगे लेके जाती है। कॉमेडी की जनर में ये movie one of the best है। और अगर आप बहुत ही ज़्यादा घुस चुके हैं Web Series है और मूवीज़ों में तो आपको पता है कि इसमें जो दूसरा एक्टर है वो है हमारे ग्रीन एरो का दोस्त, जो कि बहुत ही ज़्यादा आउटस्टैंडिंग एक्टिंग के साथ आपको ये मूवी देखने को मिलेगी और आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो आज का काउंटडाउन आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, और अगर आपको भी कोई और Alexander daddario की मूवी प, प, पता है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर सजेस्ट कीजिए जिससे कि हम इसका Part 2 बना पाएँ। और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आप 18 प्लस या फिर क्वालिटी कंटेंट देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट में जाके चेक ज़रूर कीजिए। इसी के साथ साइनिंग आउट।